खुलासा में आपका स्वागत है, मैं हूं प्रशांत झा। एक बड़ी खबर आपको बता रहा हूं कि बिहार में नीतीश कुमार के कैबिनेट का लगभग फाइनल स्वरूप सामने आ गया है। जो ताज़ा जानकारी है इसके मुताबिक नीतीश कुमार के साथ आज 15 मंत्री शपथ ले सकते हैं, जिनमें जेडीयू के कोटे से 6 मंत्री होंगे तो बीजेपी के कोटे से 7 मंत्री हो सकते हैं। इसके अलावा हम और वीआईपी पार्टी से एक एक मंत्री होंगे। देखिए हमारी पूरी रिपोर्ट। एनडीए के शपथ ग्रहण समारोह में आज गृह मंत्री अमित शाह के साथ बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा शामिल होंगे। नीतीश कुमार के नए मंत्रिमंडल लगभग तय कर दी गई है। सूत्रों के मुताबिक नीतीश कुमार के साथ दो उप मुख्यमंत्री भी शपथ लेंगे। बीजेपी से तारकिशोर प्रसाद और रेणु देवी को उप मुख्यमंत्री बनाए जाने की खबर सामने आ रही है। आज नीतीश कुमार के साथ 15 मंत्री शपथ ले सकते हैं। इस शपथ ग्रहण में बीजेपी से 7 और जेडीयू से 6 मंत्रियों के साथ एक मंत्री वीआईपी पार्टी से और एक मंत्री हम पार्टी से शपथ ले सकते हैं। जानकारी के मुताबिक जदयू से नीतीश कुमार मुख्यमंत्री बनेंगे। विजेंद्र यादव, विजय कुमार चौधरी, श्रवण कुमार, मेवालाल चौधरी के साथ शीला कुमारी के नाम मंत्री पद की सूची में शामिल है, जबकि वीआईपी पार्टी से मुकेश सहनी और हम पार्टी से जीतन राम मांझी के बेटे एमएलसी डॉक्टर संतोष सुमन मंत्री पद की शपथ ले सकते हैं। बीजेपी की बात करें तो तारकिशोर प्रसाद, रेणु देवी, प्रेम कुमार, मंगल पांडे, रजनीश कुमार के साथ एक दो नाम चौंकाने वाले होंगे, जबकि विधानसभा अध्यक्ष के लिए नंदकिशोर यादव और आरा से जीते बीजेपी के अमरेंद्र प्रताप सिंह के नामों की चर्चा हो रही है। शपथ लेने वालों में नंदकिशोर यादव या अमरेंद्र प्रताप सिंह का नाम आने के बाद यह भी तय हो जाएगा कि विधानसभा अध्यक्ष कौन होंगे। पटना से अनु प्रकाश की रिपोर्ट।
हमारे साथ बने रहने के लिए हमारे चैनल khulasa media को कीजिए सब्सक्राइब और नीचे दिए गए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। फिलहाल के लिए दीजिए मुझे इजाज़त, नमस्कार।